फ्रेंड्स, रेलवेज़ की तरफ से एक और वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है। सबसे पहले आप लोग हेडिंग पढ़ें। ये जो रिक्रूटमेंट नोटिस यहाँ पे जो जारी हुआ लिखा है dedicated freight corridor corporation of India limited. तो दोस्तों DFCCIL जो कि दोस्तों एक PSU है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ के अंतर्गत ये वर्क करता है। इनके द्वारा ये All india vacancy रहेगी। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डायरेक्टली मैं आप लोगों को वैकेंसी टेबल की ओर ले चलता हूँ। देखिए, सबसे पहली जो पोस्ट इसमें यहाँ पे जो शामिल की गई वो रहेगी यहाँ पे एग्जीक्यूटिव की, सिविल फील्ड के अंतर्गत इसमें यहाँ पे पचास पद है। कैटेगरी वाइज इनको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पे कर दिया गया। पीडब्ल्यूडी और एक्स सर्विसमैन भी इसमें यहाँ पे अप्लाई करें। इसमें दोस्तों देखिए DIPLOMA मांगा जा रहा है सिविल इंजीनियरिंग में। सिविल फील्ड से जो है अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है बिल्कुल आप लोग जो है इसमें अप्लाई कर दें। इसके बाद दोस्तों सेकंड नंबर पे ये जो पोस्ट है ये रहेगी एग्जीक्यूटिव की इलेक्ट्रिकल के लिए। इसमें दोस्तों तीस पद है, सभी कैटेगरीज में ये तीस पद इंक्लूड कर दिए गए। पीडब्ल्यूडी एक्स सर्विसमैन भी अप्लाई करें और इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स ये सभी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करें। और इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स, ईआई ब्रांच वाले candidates, applied electronics, digital electronics, instrumentation, power electronics, तो इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड से जुड़े हुए हैं तो बिल्कुल आप लोग जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगली जो पोस्ट है इसमें सिर्फ जो है GRADUATION कोर्स आप लोगों से मांगा जा रहा है, तो सभी तरीके के कैंडिडेट्स इसको यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो पोस्ट है थर्ड नंबर की एग्जीक्यूटिव की यहाँ पे रहेंगी। सबसे ज़्यादा पद इसमें दो सौ पैंतीस यहाँ पे इसमें इंक्लूड कर लिए गए। अनरिजर्व के सत्तानवे है, एससी के पैंतीस है, एसटी के सत्रह है, ओबीसी के यहाँ पे तिरसठ है, ईडब्ल्यूएस के तेईस है, पीडब्ल्यूडी के नौ है और एक्स सर्विसमैन के चौंतीस इसमें पद रहेंगे। और इसमें दोस्तों सिर्फ GRADUATION होना इसमें आप लोग का यहाँ पे ज़रूरी है। कोई भी GRADUATION डिग्री है बिल्कुल आप लोग जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इस पोस्ट के लिए भी ऑल इंडिया कैंडिडेट्स आवेदन करें, किसी भी राज्य से आप किसी भी स्टेट से, इसके लिए आप लोग जो है अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद और भी पोस्ट है वो भी आप लोग देखें। एग्जीक्यूटिव फाइनेंस के अंतर्गत देखिए इसमें यहाँ पे चौदह पद हैं अलग अलग कैटेगरीज में। इसमें बैचलर डिग्री कॉमर्स में मांगी जा रही है। इसके बाद अगली जो पोस्ट है ये रहेगी एग्जीक्यूटिव की ह्यूमन रिसोर्स के अंतर्गत। इसमें उन्नीस पद हैं, सभी कैटेगरीज में इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। बिजनेस एडमिन और बीबीए कैंडिडेट्स, बीएमएस कैंडिडेट और एचआर और जो यहाँ पे पर्सनल मैनेजमेंट कोर्स रखते हैं आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगली जो पोस्ट है ये रहेगी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एग्जीक्यूटिव के अंतर्गत। इसमें छः पद हैं, सभी कैटेगरीज में छः पद यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए। और इसमें कंप्यूटर एप्लीकेशन हो, बीसीए और यहाँ पे जो थ्री ईयर इंजीनियरिंग DIPLOMA है कंप्यूटर साइंस में, IT में है, इलेक्ट्रॉनिक्स में है, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में है, इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन में, नेटवर्किंग में, ये सभी तरीके के कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद देखिए अब जो पोस्ट आ रही है ये जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए रहेंगी, इलेक्ट्रिकल फील्ड में है, सिग्नलिंग फील्ड में, तो इसमें जो है आप लोगों से ITI कोर्स मांगा जा रहा है और ITI संबंधित ब्रांच में आप लोगों के पास यहाँ पे होना चाहिए। तो इसमें इलेक्ट्रिकल, सिग्नलिंग और मैकेनिकल के अंतर्गत अलग-अलग इसमें पोस्ट है और इसमें सभी में ITI संबंधित पोस्ट में आप लोगों से यहाँ पे मांगा गया है। और दोस्तों देखिए, इसके लिए आपको फ़ीस का पेमेंट भी करना होगा, तो फ़ीस का पेमेंट की जानकारी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। और यहाँ पे देखिए एज लिमिट जो 18 से 30 है, एग्जीक्यूटिव पोस्ट है, और जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए भी 18 से 30 साल उम्र यहाँ पे रखी गई। और यहाँ पे जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी है S C S T O B C P W D, तो आप सभी कैंडिडेट्स को यहाँ पे आयु में छूट दी जाएगी, एज में रिलैक्सेशन आपको मिलेगा। एक्स सर्विसमैन और पी डब्ल्यू डी वो भी यहाँ पे जो है आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। फीस के बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा देता हूँ। तो देखिए फोर्टीन नंबर का पॉइंट है एग्जामिनेशन फ़ीस। एग्जीक्यूटिव हो चाहे जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट हो, टेबल में सभी अनरिजर्व ओबीसी, नॉन क्रीमिलेयर और ईडब्ल्यूएस को एक हज़ार रुपये का फ़ीस का पेमेंट है। बाकी जो एस सी एस टीज़ हैं, पी डब्ल्यू डी हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, ट्रांसजेंडर्स हैं, ये सभी कैंडिडेट्स को कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों के लिए ये फॉर्म बिल्कुल यहाँ पे फ्री रहेगा। और S C S Ts, P W D, ex serviceman, transgenders सभी को ये फॉर्म यहाँ पे फ्री रहेगा। बात करते हैं कब से कब आपको अप्लाई करना है। सबसे ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे डेट्स बता दी गई हैं। देखिए इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। यहाँ से भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं डायरेक्टली और DFCCIL की ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। और 20/5 से ये फॉर्म फिलअप यहाँ पे शुरू हो चुके हैं। 19 जून तक जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। रात के 12 बजे तक जो है आप लोग अपना आवेदन करेंगे। इसके लिए एग्ज़ाम आपका कंडक्ट कराया जाएगा और एग्ज़ाम का पूरा जो है पैटर्न इसमें आपको बता दिया गया, तो वही पैटर्न इसमें यहाँ पे फॉलो अप होगा। और सेक्शंस आपको बता दिए गए हैं कौन-कौन से पार्ट से जो है आपके यहाँ पे सवाल पूछे जाएंगे। तो टेबल में जो है आपको इन्फॉर्मेशन इसमें मिल जाएगी। एक बार मैं इसमें आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए सी बी टी वन जो एग्ज़ाम है इसमें मैथमेटिक्स के 30 सवाल यहाँ पे होंगे, जनरल अवेयरनेस के 15 सवाल होंगे, जनरल साइंस के भी 15 होंगे, लॉजिकल रीजनिंग, जनरल इंटेलिजेंस के 30 सवाल होंगे और यहाँ पे रेलवेज़ और DFCCIL से संबंधित यहाँ पे 10 सवाल होंगे। तो टोटल जो है 100 प्रश्न पूछे जाएंगे आप लोगों से। दो घंटे का समय इसमें आप लोगों को मिलेगा। दो घंटे के अंतर्गत जो है आप लोग जो है अपने यहाँ पे इसको यहाँ पे सॉल्व करेंगे। इसमें दोस्तों आप लोगों के लिए नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन थी आप सभी लोग नोटिफिकेशन में रीड करें और अभी जो है आप लोगों को इसके लिए अप्लाई करना है। और अच्छी बात यह है कि देखिए एस सी एस टीज़ जो यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं और यहाँ पे जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, आप लोगों के लिए तो फॉर्म फ्री है, आप लोग घर बैठे बैठे भी अपना आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल आपको यहाँ पे मिस नहीं करना चाहिए, बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पे आवेदन करना चाहिए। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसी तरीके से आगे की वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.